तो आज यहाँ पे मेरे पास है OnePlus Nord और Redmi K20 Pro और दोनों में कई बार software update आया है। K20 Pro में तो MIUI 12 का भी अपडेट आया है। तो software update करने के बाद आज की डेट में दोनों में कैमरा किसका आपको बेटर देखने को मिलेगा, आज हम लोग इसी वीडियो में देखेंगे। तो सबसे पहले अगर मैं OnePlus Nord की बात करूँ तो 10.5.5 ऑक्सीजन OS का वर्जन है, वहीं पे k20 Pro में MIUI का वर्जन है 10.0.2। तो लेटेस्ट अपडेट करने के बाद आज की डेट में दोनों का किस कैमरा कंपैरिजन करने वाला हूं, तो किसका बेटर कैमरा देखने को मिलेगा इस वीडियो में हम लोग इसी के ऊपर देखेंगे। और दोनों फ़ोन में से किसी भी फ़ोन को अगर आप लोगों को बाय करना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बेस्ट बाय लिंक है, वहां से जाके आप बाय कर सकते हो, ताकि चैनल का भी थोड़ा बहुत हेल्प हो जाए। वीडियो अगर आप लोग को इन्फॉर्मेटिव लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन नोटिफिकेशन को भी प्रेस कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। सो गाइस, सबसे पहले अगर मैं इस सैंपल शॉट की बात करूँ तो जो लेफ्ट साइड वाला है ये OnePlus Nord से लिया गया है और जो राइट साइड वाला है वो K20 Pro से लिया गया है। और दोनों फ़ोटो को मैंने जो नॉर्मल डिफ़ॉल्ट रेजोल्यूशन यानी कि 12 मेगापिक्सल से क्लिक किया हूँ। हालांकि दोनों फ़ोन में आपको 48 मेगापिक्सल का ऑप्शन मिल जाता है, लेकिन उसके लिए आप लोगों को प्रो मोड में या फिर 48 मेगापिक्सल वाले मोड में क्लिक करना होगा। लेकिन जो डिफ़ॉल्ट रेजोल्यूशन है वो 12 मेगापिक्सल का ही है। और फ़ोटो को रिव्यू करने से पहले अगर मैं सबसे पहले दोनों की फ़ाइल इन्फो पे आऊँ तो सबसे पहले तो आप ये देख सकते हो कि जो OnePlus Nord का जो साइज़ है वो 4.6 MB के अराउंड है, वहीं पे K20 Pro में 6.3 MB के अराउंड आया है। और ये मैक्सिमम टाइम मैंने देखा हूँ कि जो K20 Pro है इसका जो साइज़ है थोड़ा सा हमें ज़्यादा देखने को मिलता है। ये क्यों, इसके बारे में भी मैं आप लोग को थोड़ी देर बाद में बताता हूँ। और उसके बाद अगर मैं यहाँ पे डायमेंशंस की बात करूँ तो दोनों में आपको सिमिलर देखने को मिल जाएगा। हालांकि जो शटर स्पीड है ये कम ज़्यादा होगा, जो ISO वगैरह है ये आपको यहाँ पे सिमिलर देखने को मिल जाएगा। जो F नंबर है ये आपको दोनों में सिमिलर देखने को मिलेगा क्योंकि दोनों का जो कैमरा sensor है वो दोनों का सेम है। तो अब अगर मैं बात करूँ दोनों की फ़ोटो के बारे में तो सबसे पहले आप ये चीज़ नोटिस कर सकते हो कि जो OnePlus है इसमें आपको थोड़ा सा एक ब्लू टाइप का टोन देखने को मिल रहा है, वहीं पे K20 Pro में एक ऑरेंज टाइप का टोन देखने को मिल रहा है। तो ये इसीलिए क्योंकि जो दोनों का इमेज प्रोसेसिंग है वो दोनों अलग अलग है, दोनों कंपनी अपने अपने हिसाब से इमेज को प्रोसेस करता है। और यहीं पे OnePlus Nord में हमें थोड़ा सा कूल टोन देखने को मिल जाता है, वहीं पे K20 Pro में थोड़ा सा वार्म टोन देखने को मिल जाता है। और ये सिर्फ इस मेगापिक्सल यानी कि 12 मेगापिक्सल का नहीं, अगर आप किसी भी कैमरा में क्लिक करो, चाहे वो अल्ट्रा वाइड का यूज़ करो या फिर फ्रंट का यूज़ करो, तो सभी में आपको ये डिफरेंस यहाँ पे मेन डिफरेंस देखने को मिल जाएगा। और अब अगर मैं बात करूँ दोनों फ़ोटो के बारे में तो ओवरऑल दोनों फ़ोटो मुझे काफ़ी अच्छा लगा है। लेकिन अगर मैं बात करूँ यहाँ पे डिटेलिंग की और तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा आप लोगों को जूम करके दिखा देता हूँ इस घर के ऊपर। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो डिटेलिंग है वो यहाँ पे k20 Pro में बेटर है, ज़्यादा अच्छा है, तो इसीलिए इसका जो साइज़ भी है ये भी आपको बेटर देखने को मिल जाएगा। और जब मैं फ़ोटोज़ वगैरह क्लिक कर रहा था तब मैं एक चीज़ नोटिस कर रहा था कि OnePlus Nord में थोड़ा सा नेचुरल टाइप का कलर हमें देखने को मिल रहा था, जबकि k20 Pro में थोड़ा सा ओवर सेचुरेटेड देखने को मिल रहा था। लेकिन ये वो प्रॉब्लम नहीं है, ये एक्चुअली वार्म टोन और कूल टोन का प्रॉब्लम है, जो कि दोनों कंपनी का जो प्रोसेस है, इमेज प्रोसेस, वो अलग-अलग करता है, तो इसीलिए हमें ये डिफरेंस देखने को मिल जाता है। और ये जो फोटो है ये टू एक्स ऑप्शन से मैंने क्लिक किया हूँ। OnePlus Nord में आपको कोई भी टेलीफोटो जूम लेंस नहीं देखने को मिलता है, तो इसीलिए जो इसका मेन कैमरा सेंसर है वही जूम करके फ़ोटोज़ को क्लिक करता है, जबकि k20 Pro में डेडिकेटेड 8 मेगापिक्सल का टेलीफोटो जूम लेंस है, तो इसीलिए जो फोटो का ओवरऑल क्लियरिटी है और जो डिटेलिंग है वो भी आपको यहाँ पे बेटर देखने को मिल जाएगा। अगर मैं यहाँ पे घर के ऊपर थोड़ा सा और जूम करके आप लोगों को दिखाऊं तो यहाँ पर भी आप देख सकते हो कि इस मामले में भी यहाँ पे विनर हो जाता है K20 Pro। नेक्स्ट अगर मैं इस सैंपल शॉट की बात करूँ तो ये दोनों फोटो मैंने अल्ट्रा वाइड कैमरा से शूट किया हूँ। OnePlus Nord में 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा है, जबकि k20 Pro में 13 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड सेंसर है और वो सैमसंग का है। OnePlus Nord में 8 मेगापिक्सल किसका है इसके बारे में डिटेल नहीं दिया गया है। और दोनों फोटो का अगर मैं सबसे पहले क्लियरिटी वगैरह की बात करूँ तो यहाँ पर भी विनर हो जाता है k20 Pro, जबकि इसका मेगापिक्सल का जो साइज़ है वो बेटर है और ओवरऑल पिक्चर का जो डिटेलिंग वगैरह है ये भी आपको यहाँ पे बेटर देखने को मिल जाता है। और मैं यहाँ पे फाइल इन्फो की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो OnePlus Nord है इसका फाइल का साइज़ अराउंड तीन एम बी के आसपास है और डायमेंशंस भी इसका कम है क्योंकि 8 मेगापिक्सल के हिसाब से डायमेंशंस है। और k20 Pro में जो फाइल साइज़ है वो 6.2 एम बी का है और डायमेंशंस भी इसका ज़्यादा है, इसीलिए इसमें आप लोगों को क्लियरिटी भी ज़्यादा देखने को मिल जाता है। अब बात करते हैं फ्रंट सेल्फीज़ के बारे में। और ये जो फ्रंट सेल्फी है ये मैंने धूप में, डायरेक्ट धूप में मैंने क्लिक किया था और मैंने काफ़ी सारे फ़ोटोज़ जब मैंने धूप में क्लिक किया तब मैंने एक चीज़ यहाँ पे एक और नोटिस की कि दोनों फ़ोन का जो कैमरा में मैंने जो ब्यूटी मोड वगैरह है वो सभी मैंने ऑफ़ करके क्लिक किया था। और एक और चीज़ जो मैंने नोटिस किया कि अगर आप लोग यहाँ पे OnePlus Nord की फ़ोटो के ऊपर ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे एक थोड़ा सा ऐसा लग रहा है कि थोड़ा सा फॉगी वेदर है या फिर कोहरा वगैरह है, इस टाइप का देखने को मिलेगा जब अगर आप लोग डायरेक्ट सनलाइट वगैरह में फ़ोटोज़ को क्लिक वगैरह करोगे, जबकि k20 Pro में ऐसा कोई भी सीन यहाँ पे नहीं है, आप क्लियरली देख सकते हो। और उससे पहले अगर मैं सबसे पहले दोनों फ़ोटोज़ की साइज़ के बारे में बात करूँ तो जो OnePlus Nord है इसका जो फ्रंट सेल्फी है वो थर्टी टू मेगापिक्सल का है सोनी का I M X six one six camera sensor के साथ। वहीं पे k20 pro में ट्वेंटी मेगा मेगापिक्सल का है, लेकिन कौन सा सेंसर है ये इसके बारे में डिटेल नहीं है। डायमेंशंस की अगर मैं बात करूँ तो डायमेंशंस आपको ज़्यादा देखने को मिलता है OnePlus Nord में, क्योंकि इसका जो मेगापिक्सल साइज़ है वो ज़्यादा है और डायमेंशंस k20 Pro में कम है। और अब अगर मैं यहाँ पे फोकस नंबर की बात करूँ फ्रंट की, तो जो k20 Pro है इसमें f2.2 है, वहीं पे जो Nord है इसमें 2.45 है। तो लो लाइट में भी यहाँ पे थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम देखने को मिल सकता है स्लाइटली लो लाइट में, और ISO वगैरह यहाँ पे सिमिलर है। तो ये यहाँ पे डिफरेंस है। और अब अगर मैं बात करूँ दोनों फ़ोटो की डिटेलिंग के बारे में, तो मैं अपने चेहरे के ऊपर थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो डिटेलिंग वगैरह है वो यहाँ पे k20 Pro में बेटर है, और जो Nord है इसमें थोड़ा सा इमेज को सॉफ्ट कर देता है। और अगर आप लोग डायरेक्ट सनलाइट में इस तरीके का फ़ोटोज़ वगैरह क्लिक करोगे तो ऐसा लगेगा कि कोहरा वगैरह है, लेकिन इस चीज़ को आप फिक्स कर सकते हो स्नैपसीड में जाने के बाद। सिंपली जो डिहेज है उसे आप लोगों को इंक्रीज़ करना होगा, तब भी इस चीज़ को आप रिमूव कर पाओगे। अब अगर मैं बात करूँ फ्रंट पोर्ट्रेट के बारे में, तो दोनों का जो पोर्ट्रेट है वो काफ़ी बढ़िया आया है और जो बैकग्राउंड ब्लर है वो भी यहाँ पे काफ़ी नेचुरल आया है, आप यहाँ पे देख सकते हो। और उससे पहले अगर मैं यहाँ पे फाइल इन्फो पे आऊँ तो यहाँ पे आप एक चीज़ सबसे पहले नोटिस कर सकते हो कि जो OnePlus Nord है इसका फाइल साइज़ सिर्फ 2.2 MB का है, जबकि k20 Pro में फाइल साइज़ 10 MB का है और डायमेंशंस भी इसका काफ़ी ज़्यादा है, OnePlus Nord में यहाँ पे कम है। तो ये यहाँ पे एक डिफरेंस हो जाता है और फाइल साइज़ कम, और इसीलिए इसका जो डिटेलिंग वगैरह है वो भी यहाँ पे थोड़ा सा आपको कम ही देखने को मिल रहा है। अगर मैं यहाँ पे थोड़ा सा जूम करूँ तो आप यहाँ पे उस चीज़ को नोटिस कर सकते हो। अदरवाइज़ अगर मैं एज डिटेक्शन वगैरह की बात करूँ तो दोनों का जो एज डिटेक्शन वगैरह है वो यहाँ पे काफ़ी नेचुरल आया है। स्लाइटली जो स्मार्ट एजेस वगैरह है वो आपको सभी कैमरे में लगभग देखने को मिल जाएगा, लेकिन हाँ एज डिटेक्शन दोनों में लगभग सिमिलर है और यहाँ पे आप देख सकते हो। तो अब कुछ लो लाइट या फिर आर्टिफिशियल लाइट फ़ोटोज़ सैम्पल्स की बात कर लेता हूँ। और सबसे पहले आप एक चीज़ देख सकते हो कि OnePlus Nord का जो इमेज है थोड़ा सा लंबा आया है। ये कोई प्रॉब्लम नहीं है, एक्चुअली गलती से मैंने फुल स्क्रीन मोड को ऑन कर दिया था, तो इसीलिए थोड़ा सा फ़ोटो जो है थोड़ा सा लंबा टाइप का आपको देखने को मिल रहा है। तो इस केस में दोनों का फ़ोटो का जो डायमेंशंस वगैरह है और जो साइज़ वगैरह है इसमें भी आपको काफ़ी सारा डिफरेंस देखने को मिलेगा।
तो इस केस में अगर मैं यहाँ पे डायमेंशंस वगैरह की बात करूँ तो वो एक तरफ से सही नहीं होगा। तो खैर जो भी है, अगर मैं बात करूँ फ़ोटो क्वालिटी के बारे में तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो कॉन्ट्रास्ट वगैरह है वो यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा है इस k20 Pro वाले इमेज के अंदर। वहीं पे कॉन्ट्रास्ट को अच्छे से मेंटेन किया है, लेकिन इमेज थोड़ा सा सॉफ्ट आया है और डिटेलिंग भी यहाँ पे कम हमें देखने को मिल रहा है OnePlus Nord की इमेज के अंदर। तो अगर मैं यहाँ पे थोड़ा सा जूम करूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हो। और नेक्स्ट अगर मैं इस सिंपल शॉट की बात करूँ तो ये भी आर्टिफिशियल लाइट के अंदर लिया गया है। और जब मैं इसके पहले वाला जो फोटो मैंने आप लोगों को दिखाया सेल्फी, और वो भी और ये भी रूम लाइट के अंदर लिया गया है। और जब मैं इस दोनों फोटो को क्लिक किया था, सिंपली एक 20 वाट का ट्यूबलाइट जल रहा था। और रूम के अंदर मैंने एक चीज़ यहाँ पे नोटिस किया कि कभी-कभी कुछ-कुछ फ़ोटोज़ में OnePlus Nord जो है अच्छे से लाइट को मैनेज नहीं कर पाता है। अगर आप लोग इस तरफ देखोगे तो थोड़ा सा ऐसा लगेगा कि शैडो थोड़ा सा यहाँ पे ज़्यादा है, लेकिन इस तरफ काफ़ी अच्छे से मेंटेन किया है। लेकिन k20 Pro में ओवरऑल इमेज काफ़ी अच्छा आया है, लेकिन ये कुछ-कुछ इमेज में मैंने प्रॉब्लम देखा हूँ, सभी में ये प्रॉब्लम नहीं है। तो हो सकता है कि ये छोटा सा प्रॉब्लम है, नेक्स्ट अपडेट वगैरह आके इस चीज़ को फिक्स भी कर सकता है नॉर्ड। और अब अगर मैं डिटेलिंग की बात करूँ तो दोनों का जो डिटेलिंग है वो रूम लाइट के अंदर या फिर आर्टिफिशियल लाइट के अंदर दोनों को यहाँ पे मुझे सिमिलर देखने को मिला है। और नेक्स्ट अगर मैं इस सैंपल शॉट की बात करूँ तो ये दोनों मैंने रियर कैमरा से क्लिक किया हूँ और फ्लैश ऑन करके ही क्लिक किया हूँ और दोनों इमेज काफ़ी अच्छा आया है। जो कलर्स वगैरह है वो भी यहाँ पे नेचुरल है। लेकिन यहाँ पे एक प्रॉब्लम जो मैंने थोड़ा सा अगर मैं यहाँ पे पत्ते के ऊपर जूम करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि पत्ते के कुछ कुछ एरिया यहाँ पे सॉफ्ट टाइप का आया है, लेकिन जो नॉइज़ है वो यहाँ पे कम है OnePlus Nord में। लेकिन डिटेलिंग बेटर है, लेकिन यहाँ पे नॉइज़ यहाँ पे थोड़ा सा मुझे ज़्यादा देखने को मिला है k20 Pro में। बाकी आपको किसका कैमरा ज़्यादा पसंद आया आप नीचे मुझे कमेंट करके बता सकते हो। और इसी तरीके का और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस आगे देखने के लिए आप indiandigitaltouch को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कोई भी सवाल है, सुझाव है तो नीचे कमेंट में आप पूछ सकते हो। और इसी तरीके का और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस आगे देखने के लिए आप indiandigitaltouch को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो को देखने के लिए। Thank you.